So yes, so we are live. Good evening everyone. तो आज के क्लास में हम SSC IMD के प्रीवियस ईयर सवाल बनाने वाले हैं। पेपर है 23 नवंबर 2017 शिफ्ट 1 और सेक्शन रहने वाला है जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग। ये एक ही सेक्शन है जिसके अंदर बहुत बेहतरीन सवाल आते हैं। So let us start with the very first question. पहला सवाल आपके स्क्रीन के सामने ये रहा। Select the related word from the given alternatives. Frog is to tadpole, तो बटरफ्लाई is to क्या होगा? सर टैडपोल सुना है, क्या होता है? जिसके पास हेड एंड टेल होता है। हम्म? ये छोटा वर्जन है, ये लार्वा है। लार्वा यानी छोटा वर्जन, जैसे पिकाचू राइचू, राइचू बड़ा वाला आदमी, पिकाचू शुरुआती वाला। तो बताइए अब बटरफ्लाई के रिस्पेक्ट में क्या होगा? एंड तो हो नहीं सकता, अर्थवॉर्म तो पॉसिबल नहीं है, हाउस फ्लाई कैसे हो सकता है? बटरफ्लाई विकसित है और उसका छोटा वर्जन जो होता है वो होता है कैटरपिलर। चलिए मैं आपको डायग्राम के फॉर्म से भी बता देता हूँ ताकि आपको याद रहे। सबसे पहले तो हम फ्रॉग को देख लेते हैं। तो फ्रॉग जो है वो विकसित वर्जन होता है, इसके पास टेल नहीं होती है। बट अगर आप इसका शुरुआती दौर देखो तो एक लंबी सी टेल होती है जो उम्र के साथ साथ टेल जो है वो गायब होना स्टार्ट होती है। आप देख सकते हो यहाँ पर, ठीक है। तो इसको टैडपोल कहा जाता है और ये है विकसित वर्जन फ्रॉग। सिमिलरली अगर बटरफ्लाई की इसमें देखें तो बटरफ्लाई पहले ऐसे दिखती है। हम्म? अब आप सोच रहे होंगे सर हाँ ये, ये बटरफ्लाई का स्मॉलर वर्जन है, लार्वा है, इसको कहते हैं कैटरपिलर। फिर ये कुकुन में आप तब्दील होते हुए देख सकते हो, फिर वो कुकुन को तोड़ करके बाहर निकल जाती है और फिर बटरफ्लाई बन जाती है, ठीक है। तो ये स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस होता है, ये इनका मैकेनिज्म है। चलिए आगे लेकर चलता हूँ। अगला सवाल आपकी स्क्रीन के सामने। Select the related letters from the given alternatives. E G J is to B D G. तो अगर इन दोनों में कुछ ऐसे पैटर्न बन रहे हैं तो फिर पी आर यू और किस में सेम टू सेम पैटर्न बनेंगे ये जानना चाहते हैं। तो ये भी इजी सवाल है, 30 सेकेंड्स के अंदर बन जाएगा, क्योंकि अगर आप फर्स्ट टू लेटर्स निकाल लेते हो तो काम खत्म, तीसरे पर जाने की जरूरत भी नहीं है। चलिए, so what is the answer? Last 15 seconds. जब भी ऐसे सवाल आए तो A B C D E F वाला वो चार्ट मैंने आपको दिया था, प्रीवियस क्लास में भी दिया था, ये चार्ट रेडी रखना। बस ये चार्ट रेडी हो गया, अब कंपैरिजन करो और आंसर बताओ। So the time is up, the right answer is option A. Option A इसलिए सही है क्योंकि जब मैं देख रहा था ई जी जे को, ई जी जे और बी D G. तो ये मालूम पड़ा कि हमको ई से तीन कदम पीछे जाने हैं तो हम बी पर पहुंच जाते हैं, जी से तीन कदम पीछे चले तो डी पर पहुंच जाएंगे, वैसे ही जे से अगर तीन कदम पीछे चले तो जी पर पहुंच जाएंगे। चलो देख लेते हैं, हम थे ई पर, तीन कदम पीछे, एक दो तीन, तो बी पर आ गए। देखो अगर आप जी पर हो तो जी रहा यहाँ पर, तीन कदम पीछे चलो, एक दो तीन, सर डी पर आ गए, मैंने वही कहा डी पर आ जाओगे। वैसे ही जे से तीन कदम पीछे आप जी पर पहुंच जाते हो। तो ये तीन कदम पीछे चलने वाली, चलने वाली कॉन्सेप्ट है। अगर ये चीज़ आपको समझ में आ गई फिर तो क्या है, फिर वो पूछ रहे थे कि पी आर यू का पैटर्न फिर कैसे दिखाई देगा। सर ये पी आर यू, पी से तीन कदम पीछे चलो, चलते हैं फिर पी कहाँ पर है, यहाँ पर, एक दो तीन, तीन कदम पीछे हम एम पर आ गए, यहाँ पर ही बात खत्म, option A is the right answer. पर अगर बाकी भी चेक कर लो तो आंसर वही आता है, आंसर है यहाँ पर ओ, और फिर तीन कदम पीछे चले तो आंसर है R. So the right option is option A M O R. ठीक है, तो पहले ही अगर फाइंड कर लेते तो भी बन जाता। चलिए आगे लेकर चलता हूँ, अगला सवाल आपकी स्क्रीन के सामने, अगेन पैटर्न रिकग्निशन है। अगर 91 is to one zero five कुछ पैटर्न से रिलेटेड है तो फिर 117 is to कौन सा वो नंबर होगा सेम पैटर्न से रिलेटेड। <clears throat> तो ये नंबर्स में खोजना थोड़ा सा कठिन हो जाता है क्योंकि 91 is to one zero five क्या आ रहा है दिमाग में? सर दोनों डिविजिबल बाई सेवन है, हम्म, दोनों डिविजिबल बाई सेवन है, तो फिर ये कितना हज़ार, सेवन हज़ार। सर ये थर्टीन इंटू सेवन कर लोगे तो नाइन्टी वन आ जाएगा, और ये सर ये फिफ्टीन इंटू सेवन कर लोगे तो आ जाएगा। तो कहीं ना कहीं आप देख रहे हो कि वन वन सेवन जो है वो तो नहीं है डिविजिबल बाई सेवन से, अच्छा, बट वो thirteen into seven, fifteen into seven, वो जो पैटर्न है क्या वही पैटर्न यहाँ पर भी है? इसको ज़रा थर्टीन से डिवाइड करके देखो, नौ आ रहा है, so thirteen into nine is one one seven. तो मुझे लगता है अब आप पैटर्न समझ चुके हो that fifteen into nine would be the answer, therefore the right answer is Bombay. चलो तो यहाँ पर देख लेते हैं सबसे पहले 91 is to one zero five कैसे रिलेटेड थे। 91 को हम कह सकते हैं थर्टीन इंटू सेवन और वन जीरो फाइव को हम कह सकते हैं फिफ्टीन इंटू सेवन। अब वैसे ही अगर वन वन सेवन is to आप जानना चाहते हो तो यहाँ पर हम देख सकते हैं वन वन सेवन जो है वो थर्टीन से डिविजिबल है बट सेवन से नहीं। तो सेवन को हटा दिया, थर्टीन को पिक्चर में लेकर आ गए। तो थर्टीन जब पिक्चर में लेकर आए तो thirteen one one seven divide by thirteen answer आया नौ। तो यहाँ पर थर्टीन इंटू नाइन is one one seven. तो अब हम पहचान लिए, जैसे ये अगर आप पैटर्न को ध्यान से देखो तो थर्टीन इंटू अ नंबर वही फिफ्टीन इंटू that number, तो अगर थर्टीन इंटू अ नंबर तो फिफ्टीन इंटू that number. तो सर हमारा जो आंसर होगा that is fifteen into nine that is one thirty five. चलिए आगे लेकर चलता हूँ, अगला सवाल आपके स्क्रीन के सामने आ रहा है, तो केयरफुली ऑब्जर्व करना, बड़ा खतरनाक सवाल होता है ये, जो रीजनिंग के सवाल है इतने आसान भी नहीं होते हैं। अगर स्ट्राइक हो गया तो हो गया, नहीं हुआ तो फिर तो गड़बड़ है। ठीक है, चलिए इसको कोशिश करो। अरे सर ये तो बहुत ही आसान है, ये तो देख करके हम बता देंगे कि अगर रिक्शा, स्कूटर, मोपेड और मोटरसाइकिल में आप पूछ रहे हो कि ऑड वर्ड कौन सा है, इसमें तो 30 सेकंड भी नहीं चाहिए। क्यों? क्योंकि two wheeler, scooter, moped, motorcycle, ये तीन पहिए वाला rickshaw, so rickshaw is the odd man out. तो आप देख सकते हो सिलेक्टेड, अ, वर्ड्स में एक तो नंबर वाला खेला होता है, ठीक है, फिर कभी लेटर्स के बीच में खेला होता है, तो कभी लॉजिकल रीजनिंग कि फ्रॉग, टैडपोल, बटरफ्लाई क्या होगा। ठीक है, चलिए आगे लेकर चलता हूँ। अगला सवाल आपकी स्क्रीन के सामने, select the odd letters from the given alternatives. अब इसमें क्या है कि कुछ तो ऐसा पैटर्न है सभी ऑप्शन में जो तीन ऑप्शन सेम पैटर्न रखते हैं और एक ऑप्शन जो है वो कुछ और ही पैटर्न देता है, इसलिए वो ऑड है फ्रॉम द ग्रुप. तो बताना वो कौन है। अगेन इसको सॉल्व करने के लिए वो चार्ट आपको चाहिए, वो चार्ट आपको मदद करेगा कि जे एल एन कौन सा पैटर्न बना रहे हैं। सर ऐसा लग रहा है जे एल एन दो कदम आगे चल रहे हैं एक दूसरे से, जे के आगे दो कदम एल, एल के आगे दो कदम एन। वैसे ही पी आर टी में P Q R S T, तो दो दो कदम की बात चल रही है। बट, uh, फिर आपने देखा होगा दिल्ली को, सर ये तो पीछे चलने की बातें कर रहा है, ये बाकी सारे लोग तो आगे चलने की बात कर रहे हो, दो दो पीछे, तो दिल्ली जो है वो कल्प्रिट है, Delhi is the right answer. ये तो सब 30 सेकंड वाले सवाल है, हम्म, इसमें ज़्यादा आपको समय वेस्ट भी नहीं करना है। आप ध्यान से देखना, आप जब भी एप्टीट्यूड के क्वेश्चन सॉल्व करने बैठो तो कुछ चीज़ें पहले से बना करके रखनी चाहिए, जैसे ये वाला चार्ट अगर आपने पहले से बना करके रखा है तो फिर आप पहचान लोगे दैट गड़बड़ हो रही थी इन दी ऑप्शन दिल्ली, क्योंकि ये अलग पैटर्न के बारे में जिक्र कर रहा था। ठीक है, तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ दैट ऑप्शन ए को देखा तो जो जे एल एन है तो यहाँ से दो कदम आगे, यहाँ से दो कदम आगे। ठीक, उसके बाद आपने देखा बॉम्बे को, तो बॉम्बे भी वही कह रहा था, पी आर टी दो कदम आगे, फिर दो कदम आगे। फिर हमारे पास आया कलकत्ता वी एक्स जेड, तो अगेन दो कदम आगे, फिर उसके बाद दो कदम आगे। बट जो दिल्ली था, दिल्ली वो ये कहना चाहता है एच एफ डी दो कदम पीछे और एफ से भी दो कदम पीछे, तो ये था ऑड मैन आउट। चलिए आगे लेकर चलता हूँ। अगला सवाल आपकी स्क्रीन के सामने आ रहा है कुछ इस प्रकार, select the odd number from the given alternatives. Odd number कौन सा है? अगेन कुछ तो पैटर्न रहा होगा, 459, 783, 594, क्योंकि कुछ तो पैटर्न है। ऑड नंबर कौन सा है इसमें से? हम्म, कमेंट करके बताना।
अगर आप ये कह रहे हो कि सर जी, सर जी इवन ऑड चेक करेंगे तो वो नहीं चल रहा है, ये दो इवन है, ये दो ऑड है, तो 50-50 हो गया। कुछ तो ऐसा पैटर्न जिसमें तीन एक स्टाइल में रहे और एक जो अलग सा है ऑप्शन वो अपनी स्टाइल में रहे, तो वो ऑड मैन आउट हो गया। क्या है ऐसी चीज़? जब कुछ समझ में ना आए तो नंबर्स को ऐड करके देख लो, यही डिजिट्स को four plus five plus nine add करके देख लो कितना आ रहा है उत्तर। सर यहाँ पर ऐड किया four plus five plus nine तो ये आ रहा है नाइन प्लस नाइन एटीन, तो इसको अगर ऐड किया तो seven plus eight plus three ये भी आ रहा है एटीन, सेम तरीके से बिहेव कर रहे हैं। तो five plus nine plus four ये कितना आ रहा है सर, ये नाइन प्लस नाइन एटीन आ रहा है, बट इसको, इसको जब ऐड किया seven plus three plus zero the answer is ten, यही ऑड है और यही आंसर है। चलिए आगे लेकर चलता हूँ अगला सवाल आपकी स्क्रीन के सामने। A series is given with one word missing, choose the correct alternative from the given ones that will complete the series. Father afraid, rifles, rueful, rarefied. तो यहाँ पर आपको पता चल रहा है कोई भी लॉजिकल सेंस वाला सीरीज नहीं बन रहा है। हुँ? तो यहाँ पर कोई लॉजिकल मतलब ऐसे कोई सिनेरियो नहीं है कि पहले जब जैसे एक सिनेरियो ये आप मान सकते हो, अगर कोई एग्ज़ाम लिखने जा रहे हो तो पहला स्टेप है एप्लीकेशन फॉर्म आया, दूसरा स्टेप है एप्लीकेशन फॉर्म भरने के बाद फीस हमने भरी, तीसरा स्टेप है हमने प्रिपरेशन किया, चौथा स्टेप है हम एग्ज़ाम लिखने गए, एग्ज़ाम के बाद इंटरव्यू हुआ और फिर हमें जॉब लगी। तो एक ये सीरीज़ है, हुँ? इसमें ऐसा कोई सीरीज़ थोड़ी ना है, इसमें तो सीधा पूछ रहे हैं कि करेक्ट ऑल्टरनेटिव क्या होगा इनमें से वो बताना। जब ऐसा सवाल आता है तो कहीं ना कहीं आपको लॉजिकल रीजनिंग से देखना है कि ये एफ जो लेटर है, इधर पहला पोजीशन, इधर दूसरा पोजीशन, इधर तीसरा, इधर चौथा, इधर पांचवा, तो सर ये पोजीशन आगे आगे बढ़ रहे हैं वर्ड के साथ साथ, तो लास्ट में वो कौन सा पोजीशन होगा, छठवां पोजीशन होगा जो कलकत्ता में है। तो बात समझ में आ गई तो बोलो यस। तो ये जो है यहाँ पर sixth position, sixth position of letter F, ठीक। चलिए आगे लेकर चलता हूं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन के सामने आ रहा है कुछ इस प्रकार। Question number eight, a series is given with one term missing, choose the correct alternative from the given ones that will complete the series. L K M J N question mark. अब ऐसा क्या है इन लेटर्स के बीच में, कुछ तो पैटर्न छुपा होगा, तो एक पैटर्न यहां पर खोजना पड़ेगा आपको। अगेन पैटर्न खोजने के लिए वाली चार्ट की ज़रूरत पड़ेगी, वो चार्ट को हम बुला लेते हैं जी। ये रहा चार्ट। चलो तो अब यहाँ पर मार्क करो एल के एम J N और खोजो कि इनमें ऐसा कौन सा पैटर्न है। और कुछ ना कुछ पैटर्न आपको जरूर मिलेगा जिसके माध्यम से आपको नेक्स्ट लेटर की प्राप्ति होगी। So what is the answer? Yes, the answer is Delhi. Delhi इसलिए सही है क्योंकि सबसे पहले आपने ये देखा, ये थोड़ा सा अच्छा लेवल का पैटर्न था क्योंकि एल के एम जे एन, फिर आप क्वेश्चन मार्क पूछ रहे हो। हमने ये नोट किया कि एल एम एन ये कैसा है, ये एक एक कदम आगे बढ़ने वाले प्लेयर्स हैं। हम्म? एक कदम आगे एम पर, एक कदम आगे एन पर, राइट। चलो, और वही अगर हम चेक करें के जे, तो इनमें कौन सा पैटर्न है सर? इनमें है माइनस वन का पैटर्न। देखो पीछे जाना पड़ेगा आपको, आप के पर हो, एक कदम पीछे तो जे, तो उसके एक कदम पीछे आई है। अब समझ में आया, यहाँ पर जो प्लेयर क्वेश्चन मार्क है वो एक कदम पीछे, यानी जो आंसर है that is I, therefore Delhi is correct. चलिए आगे लेकर चलता हूँ, अगला सवाल आपकी स्क्रीन के सामने आ रहा है। अगेन एक सीरीज दिया है, पैटर्न खोजो। पैटर्न खोजने के बाद जो मिसिंग क्वेश्चन मार्क है वो क्या होगा? Option A 1.8, option B 1.6, option C 1.4 या फिर ऑप्शन डी 1.2। तो ऐसे सवाल में सबसे पहले बच्चे ये सोचते हैं सर ये एपी सीरीज है, जीपी सीरीज है, एचपी सीरीज है, फिर पता चलता है कुछ भी नहीं है इनमें से। हम्म। फिर बाद में वो सोचते हैं अरे अब क्या करें, पर शायद इसमें ऐसा नहीं है, इसमें शायद आपको थोड़ा सा हेल्प मिल जाए। इसमें एपी जीपी शायद कुछ तो पैटर्न छुपा हुआ है, सोचिए मिला कुछ? हाँ सर जी, ये माइनस ये करेंगे तो आ रहा है माइनस टू पॉइंट फाइव। वही अगर ये माइनस ये किया तो सर जी कितना आंसर आया? अच्छा यहाँ पर करोगे तो पॉजिटिव आएगा क्योंकि ये छोटा है ये बड़ा है तो प्लस टू पॉइंट फाइव। इधर भी अगर आप करोगे तो पॉजिटिव टू पॉइंट फाइव आएगा। So yes the answer is, ये एक एपी सीरीज है और जब एपी सीरीज होती है तो कहानी सिंपल होती है। आप इस प्रकार से जाइए या एडिशन में जाइए, मैं इधर लिख देता हूँ। देखो एडिशन में हम कैसे जाएंगे कि minus three point two minus zero point seven dash four point three six point eight. अगर माइनस थ्री पॉइंट टू के अंदर अगर हम ऐड करवा दे टू पॉइंट फाइव तो हमको प्राप्ति होती है माइनस ज़ीरो पॉइंट सेवन की। वही अगर इसमें ऐड करवा दे प्लस टू पॉइंट फाइव तो आंसर आ जाता है कितना सर? आंसर आ जाता है वन पॉइंट एट। अब वन पॉइंट एट के अंदर प्लस टू पॉइंट फाइव करवा दे तो फोर पॉइंट थ्री आता है, वही फोर पॉइंट थ्री के अंदर प्लस टू पॉइंट फाइव करवा दे तो सिक्स पॉइंट एट आता है। इसलिए क्वेश्चन मार्क पूछ रहे थे, क्वेश्चन मार्क मिल गया है, ऑप्शन ए इज करेक्ट. चलिए आगे लेकर चलता हूँ, अगला सवाल आपकी स्क्रीन के सामने आ रहा है। ये बहुत ही बेहतरीन सवाल है, इसके लिए हमको थोड़े से फ्री स्लाइड्स लगेंगे। हम्म, तो फ्री स्लाइड्स को बुला लेते हैं। कहाँ पर है हमारे फ्री स्लाइड्स?
चलो यहाँ से कॉपी कर लेते हैं, फिर हटा देंगे। अरे कहाँ पर चला गया सवाल। चलो ये सवाल को सुलझाने के लिए आपको एक मिनट में पूरा दूंगा। कैलकुलेशन लगेगा, ये कैलेंडर्स वाले सवाल थोड़े कैलकुलेटिव होते ही है। Alisha's birthday is on Wednesday, 15th March. On what day of the week will be Vedika's birthday in the same year if Vedika was born on 22nd August? तो 15 मार्च को वेनसडे था, 22 अगस्त को क्या होगा, बस इतना ही सवाल है, बाकी तो बर्थडे पार्टी का जस्ट वर्ड प्रॉब्लम दे दिया है। तो सर अगर ध्यान से देखें, मार्च है, फिर अप्रैल, मई, जून, जुलाई, फिर अगस्त आता है, तो ये जितने भी बीच में महीने हुए इसमें कितने दिन टोटल रहे होंगे, करो पहले वो निकालो, total number of days from 15 March to 22 August. वो निकालने के बाद फिर पैकेट्स बनाओ, पैकेट्स यानी 7 दिनों का एक हफ्ता, तो ऐसे कितने हफ्ते थे वो हफ्तों को मारो गोली, फिर जो रिमाइंडर है वो हमारा मेन क्रक्स है, उसे पकड़ो। और सेकंड स्टेप में अगर आपको रिमाइंडर मिल गया एक बार, तो थर्ड स्टेप में देखना कि यहाँ पर जो है वो पैकेट शुरुआत हो रहा था वेनसडे से, तो जो रिमाइंडर है वो आपको नंबर देगा कुछ, फिर वेनसडे के बाद कितना डेज वो रिमाइंडर बताएगा, और फिर जहाँ पर लैंड हो जाओगे फिर वो शायद ट्यूसडे, वेनसडे, फ्राइडे, सैटरडे, इसमें से कोई ठीक होगा। चलिए, so the right answer is A, Tuesday, क्योंकि तीन स्टेप में ये आंसर आ जाता है। सबसे पहला स्टेप है हमको टोटल नंबर ऑफ डेज निकालने हैं, तो हमने यहाँ पर चेक किया फिफ्टींथ मार्च, फिफ्टींथ मार्च जब कहा गया है तो फिफ्टींथ मार्च, मार्च में होते हैं 31 डेज, तो जनवरी, फरवरी, मार्च 31 डेज। तो यहाँ पर अगर मैं डेज के बारे में बात करूँ तो कितने डेज बचे, तो फिफ्टींथ मार्च से थर्टी फर्स्ट मार्च इन टोटल यहाँ पर हो गए 16 डेज, करेक्ट। काउंट करके देख लो, यकीन नहीं होता तो काउंट करके देख लो, 16 डेज। अब 16 डेज हो गए। अब मार्च के बाद आता है अप्रैल, अप्रैल के बाद आता है मई, फिर उसके बाद आता है जून और फिर जुलाई, और सर जी अगस्त में तो उसका बर्थडे है। हम्म, तो अप्रैल में कितने दिन, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल। अप्रैल में 30, मई में 31, जून में 30, जुलाई में 31। अब अप्रैल में, अ, अगस्त में आपको नहीं देखना है पूरा, क्योंकि अगस्त एक स्पेसिफिक डेट का है ट्वेंटी सेकेंड अगस्त, तो यहाँ पर ट्वेंटी सेकेंड अगस्त, तो इन टोटल कितने डेज हो गए सर, इन टोटल 22 डेज हो गए। चलो तो यहाँ पर अब आपको टोटल बताना है 16, 30, 31, 30, 31, 22, सभी को ऐड कर लेते हैं तो कितना उत्तर आता है। तो सभी को ऐड किया तो टोटल डेज जो यहाँ पर बन रहे हैं that is equal to 160 days. तो सबसे पहले तो ये आपको निकालना है। 160 दिन आने के बाद अब आपको फोकस करना है सात हफ्तों, सात दिनों का एक हफ्ता। तो यहाँ पर 160 डेज है सर जी, 7 से डिवाइड कर दो तो यहाँ पर बन रहा है सेवन टू जार फोर्टीन, फिर बच गया दो जीरो, सेवन टू जार फोर्टीन अगेन सर जी आ गया छः, छः आ गया। ये है आपका रिमाइंडर, ये है मेन प्लेयर, क्योंकि अब पैकेट्स तो बता रहे हैं कि वो 22 ऐसे हफ्ते थे उसके अंदर वो दिन निकल गए, ठीक है। अब रिमाइंडर क्या कहना चाहता है? रिमाइंडर ये कहता है कि आपका पैकेट का शुरुआत वेनसडे को हुआ था, सो नाउ 6 डेज, ये रिमाइंडर है 6, सो 6 डेज आफ्टर वेनसडे कितना सर यहाँ पर चेक करना पड़ेगा that Thursday, Friday, Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, ये ट्यूसडे आ जाता है, देयरफॉर आंसर इज ट्यूसडे, ठीक। तो बहुत ही प्यारा सवाल, कैलकुलेटिव था बट इजी सवाल था। चलिए आगे लेकर चलता हूँ अगला सवाल आपकी स्क्रीन के सामने। सूर्या जी ये देखो 10 सवाल हो गए हैं। आगे लेकर चलता हूँ अगला सवाल आपकी स्क्रीन के सामने आ रहा है कुछ इस प्रकार, check it out. Question number 11, the weights of 4 boxes are 50, 20, 20, 60 kilograms. Which of the following cannot be the total weight in kilograms of any combination of these boxes, and in a combination a box can be used only once? तो बताना फिर ए बी सी या डी कौन सा ऑप्शन ठीक है। सभी को ऐड कर ले सर जी। तो यहाँ पर आ रहा है 150, तो 150 तो पॉसिबल है, तो ये तो गलत। वो कह रहे हैं कैन नॉट बी मेड। अच्छा सर जी अगर 60 को निकाल ले तो 50 प्लस 20 प्लस 20 कितना आ रहा है, 90। सर 90 भी पॉसिबल है। ऐसे सोचो अब बी या डी में से कौन सा पॉसिबल नहीं होगा, कमेंट करके बताना। आखिरी के 5 second, 3 2 1, done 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 done. Check करो सबसे पहले 150 कैसे आया सर? 150 ऐसे आया कि जब मैंने 50 प्लस 20 प्लस 20 प्लस 60 सभी को ऐड किया। 90 कैसे आया? जब 60 को हटा दिया तो 50 प्लस 20 प्लस 20। अच्छा 100 कैसे आया? जब 50 को हटा दो सभी को ऐड करवा दो। हाँ सर जी, तो 100 भी संभव है। अरे हाँ कि ना, तो यही संभव नहीं है, कुछ भी कर लो। अब आपको होमवर्क दे दिया, जो करना है कर लो, बट ये जो है 120 वो कभी भी निकल करके नहीं आएगा। चलिए आगे लेकर चलता हूँ अगला सवाल आपकी स्क्रीन के सामने, जो देख करके बन जाए, बस नज़रें आपकी अच्छी होनी चाहिए। कह रहे हैं कि from the given word select the word which can not be formed using the letters of the given word. ये कंफ्यूजर के जो लेटर्स है वो यूज करते हुए ऐसा कोई एक शब्द है जो नहीं बना सकते। स्नोर, आउंस, फोर्स, नियर्स, कौन सा है वो शब्द? तो 30 सेकंड का सवाल है ये तो।
चलिए five four three two one <clears throat> done. अगर आप ध्यान से देखो तो सर यहाँ पर ए दिखाई दे रहा है और ए तो है ही नहीं इसमें, नहीं है ना, तो ये नहीं बना सकते, वही कह रहा था this is the odd man out. चलिए आगे लेकर चलता हूँ, अगला सवाल आपकी स्क्रीन के सामने ये रहा, इजी सवाल, बट ये क्या है, कोडिंग डिकोडिंग, चेक करो। If in up front is coded as F K U I L M G, तो ये जो है इस प्रकार से कोड किया गया है, then how will G E M be coded in the same code. तो अगर इसी पैटर्न को मद्देनजर रखते हुए आपको कोड करना है जेम, तो वो कैसे दिखाई देगा? ऑप्शन है S E G, option B T V N, option C R F V या फिर ऑप्शन दिल्ली क्यू टी बी। क्या लगता है आपको? तो ये भी 45 सेकंड का सवाल है, क्योंकि सबसे पहले आपके दिमाग में आना चाहिए रिप्लेसमेंट लॉजिक। ऐसा तो नहीं इन्होंने यू को परमानेंटली एफ के साथ रिप्लेस कर दिया है, हम चेक कर रहे थे और कोई है यू एफ, यू एफ इसमें सर एफ है, तो एफ को कैसे लिखा गया है यू, तो सर रिप्लेसमेंट लॉजिक का यूज किया है, और अगर रिप्लेसमेंट लॉजिक का यूज किया है तो बात खत्म, the right answer is Bombay. कैसन चेक करो, सबसे पहले तो ये रिप्लेसमेंट लॉजिक है, लिख दो रिप्लेसमेंट लॉजिक। रिप्लेसमेंट लॉजिक ये कहता है दैट you को हमने परमानेंटली कह दिया अब से एफ हमारे कोडिंग के हिसाब से, फिर पी जो है उसको हमने परमानेंटली कह दिया क्या, के, फिर एफ ही था वो तो हो गया, अब आर, आर को हमने परमानेंटली कह दिया क्या, आर को हमने परमानेंटली कह दिया आई, ठीक। फिर नेक्स्ट है हमारे पास ओ, ओ को भी हमने परमानेंटली कह दिया क्या, ओ को हमने परमानेंटली कह दिया एल, यस एल कह दिया। फिर हमारे पास है एन, एन को हमने परमानेंटली क्या कह दिया एम, और फिर टी को हमने परमानेंटली कह दिया जी। अब यहीं पर आ गया खेला, वो जानना चाहते थे जेम जो जी से स्टार्ट होता है, तो जी को हम टी कहेंगे इन दी कोडेड वर्जन, तो जी का टी होना चाहिए। तो यहाँ पर ही बात खत्म हो गई। अगर आप ध्यान से देखो तो यहाँ पर बॉम्बे बिल्कुल ठीक। चलिए आगे लेकर चलता हूँ, अगला सवाल आपकी स्क्रीन के सामने आ रहा है कुछ इस प्रकार। अच्छा यहाँ पर क्या है, यहाँ पर एक स्टेप आपसे ज़्यादा करवाया जाता है in a certain code language. ये भी एक कोड लैंग्वेज में आपका कैलकुलेशन पूछा जा रहा है कि plus represents cross, minus represents plus, cross represents division, division represents minus. So what is the answer to the following question? 99 cross 11 minus 27 plus 3 का उत्तर क्या होगा? हड़बड़ी में गड़बड़ी ना करना, इसको सॉल्व ना करना, क्योंकि ये क्रॉस मल्टीप्लिकेशन नहीं है, ये जो क्रॉस है दैट रिप्रेजेंट्स डिवीजन।
तो सबसे पहले इन सब सिंबल्स को करेक्ट ऑर्डर में रिप्लेस करो जैसे दिया गया है वैसे, फिर कैलकुलेशन करो टू गेट द आंसर। 45 सेकंड का सवाल है जी, आंसर आ जाएगा 90, 56, 42 या माइनस थ्री, ए बी सी या डी। सर आंसर आ रहा है, बोर्ड मार्च का लॉजिक यूज करना पड़ेगा, डिवीजन पहले <clears throat> फिर मल्टीप्लिकेशन, फिर उत्तर आ रहा है sir ji the right answer is A. अरे हाँ कि ना। <clears throat> सबसे पहले सर जी क्रॉस जो है वो हो गया है डिवीजन, माइनस जो है वो हो गया है प्लस, और प्लस जो है वो हो गया है मल्टीप्लिकेशन। तो डिवीजन सबसे पहले किया तो 9 आया, और फिर सर जी हमने किया मल्टीप्लिकेशन, यही किए तुम? हाँ सर जी। तो कितना है मल्टीप्लिकेशन करने पर सर? 21 6 7 8, तो 81। अब ऐड करने पर कितना आया? 90। 90 यानी ए इज करेक्ट। चलिए आगे लेकर चलता हूँ अगला सवाल आपकी स्क्रीन के सामने, व्हाट्सएप वाला सवाल। 99% people fail to get the answer. Intelligence check किया गया है कि if 8 at the rate 3 is 10, 9 at the rate 1 is 16, 5 at the rate 4 is 2, then what is the value of 7 at the rate 3? Sir अगर ध्यान से देखें तो ये एट द रेट शायद कुछ कैलकुलेशन करवाना चाहता है, बट सर ऐसा कौन सा कैलकुलेशन है कि 8 और 3 के बीच में हो जाए तो 10 आ जाए। सब्ट्रैक्शन करेंगे तब भी तो 5 आता है, बट 5 को अगर दो गुने से मल्टीप्लाई कर ले तो, तो 10 आता है। क्या यही पैटर्न घूम रहा है? 9 और 1 से 16 कैसे आएगा? सब्ट्रैक्ट कर लो तो 9 माइनस 1 8, बट 8 को दो गुने से मल्टीप्लाई कर लो 16। सर समझ चुके हैं यही पैटर्न इधर भी हो रहा है। अरे हाँ कि ना, पैटर्न समझे या नहीं? अगर पैटर्न समझ चुके हो तो फिर उत्तर क्या है सर? उत्तर है बम्बे। बम्बे इसलिए ठीक है क्योंकि हमने पहचान लिया 8 at the rate 3 is nothing but logic है 8 minus 3 that is equal to 5, 5 into 2 that is equal to 10, right. चलिए उसके बाद हमारे पास है 9 at the rate 1, so 9 minus 3 that is equal to 8, 8 को दोगुने से कर दिया तो कितना उत्तर आया सर? उत्तर हमको आया 16। ठीक, चलिए तो यहाँ पर मैं एरो बना देता हूँ ताकि वो लॉजिक आपको समझ में आ जाए कि हो क्या रहा है। वैसे ही अगर डॉट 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 अगर मैं आपसे कहूँ सेवन एट द रेट थ्री, तो सेवन माइनस थ्री करने पर उत्तर आ रहा है कितना? 4। 4 को अगर 2 से मल्टीप्लाई कर दो तो 8 आ जाता है। देयरफॉर सर जी बॉम्बे इज करेक्ट। चलिए आगे लेकर चलता हूँ अगला सवाल आपकी स्क्रीन के सामने। अगेन कुछ तो आपको ऐसे लॉजिक खोजने पड़ेंगे, लगाओ दिमाग कि अगर हमारे पास एक मैट्रिक्स है 3 रो 4 column, select the missing, select the missing number from the given responses.
मिसिंग नंबर कैसे निकालोगे अब? आपका दिमाग सोचता है डायगोनल में सीधा उल्टा पुल्टा, हम्म? थोड़ा सोचो, इतना आसान नहीं है। ये जिप्सॉ पजल की तरह है, जब अगर मिल जाए, आंखें अगर ढूंढ ले तब तो इजी है, ना ढूंढे तो फिर तो समय लगाता रहो, चलता रहे, समय चलता रहे, फिर भी आंसर ना मिले। मेरा दिमाग कह रहा था कुछ यार, ये मेरा दिमाग हमेशा पहले एडिशन सब्ट्रैक्शन पर फोकस करता है, फिर वो मल्टीप्लिकेशन डिवीजन पर। तो जब भी ऐसे आए सवाल एडिशन सब्ट्रैक्शन के बारे में सोचो। तो ऐसे मैं देख रहा था अगर सारे नंबर को यहाँ पर मल्टीप्लाई करूँ तो 14 आ रहा है जो इसके बराबर है, क्या ऐसा ही लॉजिक है? तो मैंने नीचे को देखा तो सर यहाँ पर भी ये देखो 27 प्लस 7 34 आ रहा है। अगर आ रहा है तो बात क्लियर हो गई अब कि यहाँ पर जो पैटर्न चल रहा है that is 3 plus 4, ये एक्चुअली ऐसा था 3 plus 4 plus 7 that is equal to 14, similarly 7 plus 12 plus 15 that is equal to 34, similarly 5 plus question mark plus 4 that is equal to 18, तो क्वेश्चन मार्क जो है 18 माइनस 9, देयरफॉर the right answer is 9, ये बिल्कुल ठीक। आगे लेकर चलता हूँ अगला सवाल डायरेक्शन से। डायरेक्शन वाले सवाल इजी होते हैं प्रोवाइडेड आप वो आदमी की जगह खुद को इमेजिन करो, नहीं तो गड़बड़ हो जाएगी। Two cars C and D start from the same point. C travels 7 kilometer south, then turns to its left. ये वाला, अब ये जो लेफ्ट है तुम खड़े यहाँ पर रह करके लेफ्ट राइट मत करना, वो डायरेक्शन के हिसाब से देखना। एंड ट्रैवल्स 4 किलोमीटर। अब यहाँ पर डी की कहानी है, जो कार डी है travel 13 kilometre east, then turn south and travel 7 kilometre, then turns to its left and travel 9 kilometre. Where is D with respect to C now? D कहाँ पर है? कमेंट करके बताना। 26 kilometre east, 18 kilometre west, 18 kilometre east, 26 kilometre west. कहीं ना कहीं तो होगा जी, कहीं ना कहीं तो होगा, जरूर होगा। चलिए आखिरी के 15 second, then time is up. Easy calculation है, ज़्यादा मेहनत नहीं है, एक मिनट का ही सवाल है। टफ बना सकते हैं वो, क्या ज्योमेट्री फिगर्स के हिसाब से अगर देखें तो टफ बना सकते हैं, बट ये इतना टफ नहीं बनाना चाहते, एग्जामिनर पर होता है कैसे लेवल ऑफ डिफिकल्टी रखना चाहते हैं। तो ये इजी है। राइट आंसर इज कलकत्ता, क्योंकि सबसे पहले सर जी हमारे पास थी कार, ये इनिशियल पॉइंट है जहाँ पर सी एंड डी दोनों का इनिशियल पॉइंट यहाँ पर है। फिर हुआ क्या, फिर सी की स्टोरी कही, C travels 7 kilometre to the south, नीचे गया 7 किलोमीटर। फिर अब तुम इमेजिन करना, तुम ऐसे पीछे जा रहे हो 7 किलोमीटर साउथ में और फिर तुमसे लेफ्ट कहा जाए तो लेफ्ट किधर होगा, तुम इमेजिन करके देखना, लेफ्ट इस साइड में होगा, ठीक है। तो इस साइड में लेफ्ट में वो जा रहा है 4 किलोमीटर और वो थम जाएगा वहाँ पर। तो पहले नीचे गया साउथ, फिर 4 किलोमीटर लेफ्ट में गया और वो यहाँ पर रुक गया। सो सी का एंडिंग पॉइंट, ठीक है, सी का एंडिंग पॉइंट। चलो अब डी की बात। डी जो है शुरुआत में कार डी जो आया वो ईस्ट में ट्रैवल किया 13 किलोमीटर, ये 13 किलोमीटर ट्रैवल करने के बाद, अब ध्यान से देखना, उसको कहा गया कि 13 किलोमीटर ट्रैवल करो, अब तुम जाओ साउथ में और 7 किलोमीटर ट्रैवल करो। तो साउथ में उसने 7 किलोमीटर ट्रैवल किया। फिर उससे ये कहा गया कि यहाँ पर रुकना नहीं है, अब तुम साउथ में गए, अब तुम्हारे हिसाब से जो तुम्हारा लेफ्ट है उसमें तुम जाओ 9 किलोमीटर। अगेन जो लेफ्ट है वो इस साइड होगा, तुम डायरेक्शन ध्यान से देखना, गड़बड़ करोगे तो रॉन्ग आंसर आएगा। तो ये 9 किलोमीटर गया और फिर यहाँ पर डी जो है वो रुक गया। सो डी का यहाँ पर एंडिंग पॉइंट। अब यहाँ पर सी और डी के बीच में स्टोरी पूछ रहे हैं, तो बताना जरा सी और डी के बीच में क्या स्टोरी है। सर सी और डी दोनों जो है, where is D, where is D with respect to C, comment करके बताना। डी अगर हम चेक करें सी के रिस्पेक्ट में, हम्म, तो यहाँ पर सी का जो ईस्ट है हम्म, वो है या वेस्ट है, कमेंट करके बताना क्या है, ईस्ट है या वेस्ट है। ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ, बराबर। तो अगर ध्यान से देखें हम तो यहाँ पर पूछ रहे थे that where is D with respect to C, तो यहाँ पर ईस्ट में है, ठीक है। और अगर हम किलोमीटर्स के टर्म्स में देखें तो किलोमीटर कितना है सर, किलोमीटर अगर ध्यान से देखें तो ये जो किलोमीटर है ये ऐड करना पड़ेगा, ऐड करना पड़ेगा इन दी सेंस, सबसे पहले ये निकालना पड़ेगा, ये कितना है सर, ये पूरा का पूरा 13 है, ये वाला 4 है, तो ये 13 माइनस 4 है, यानी ये है 9, ठीक है, ये 9 है और ये 9 है, तो टोटल जो फासला है वो 9 प्लस 9 18 का है। So the right answer is 18, और 18 जो है वो है कलकत्ता, ठीक है। So it is to the east 18, तो कलकत्ता बिल्कुल ठीक। आगे लेकर चलता हूँ टू दी नेक्स्ट क्वेश्चन। समझ में आ रही है बातें तो एक बार कमेंट करके बता दो। यस, इजी है, कठिन नहीं है। चलिए अगला सवाल आपकी स्क्रीन के सामने ये रहा। सिलोजिज्म, सिलोजिज्म को कठिन माना जाता है, बट ये सवाल उतना कठिन नहीं है। सिलोजिज्म क्या होता है वो इतना सब एक्सप्लेन किया है, वो सब जरूरत नहीं है। स्टेटमेंट देखो, कंक्लूजन देखो। स्टेटमेंट है all woods are trees, all trees are jungle, तो देखो केसेस बन सकते हैं ध्यान से। कंक्लूजन ये है कि some jungles are wood, some trees are woods. तो कौन सा कंक्लूजन ठीक है? 1 2 दोनों, दोनों गलत है। बताइए जी कौन सा उत्तर ठीक है? Last 10 seconds to go.
Time is up. So the right answer is both one and two follows. ठीक है, कलकत्ता बिल्कुल ठीक है। अब ऐसा क्यों, ध्यान से देखना, ऑल वुड्स आर ट्री, तो वुड छोटा ट्री बड़ा, ऑल वुड्स आर ट्रीज, तो वुड छोटा ट्री बड़ा। फिर वो कह रहे हैं that all trees are jungle, all trees are jungle, तो ट्री छोटा जंगल बड़ा, क्योंकि सारे के सारे ट्रीज जो है वो जंगल के अंदर आते हैं। तो ये हो गया आपका सिलोजिज्म। अब कंक्लूजन देख लेते हैं। Some jungles are wood, is it true? Some jungles are wood, जंगल का कुछ पार्ट वुड में आता है। हाँ बिल्कुल, जंगल का कुछ पार्ट वुड में आता है, बिल्कुल ठीक है। अच्छा, उसके अलावा आप कह रहे हैं some trees are wood, some trees are wood, tree का कुछ रीजन वुड में आता है, some trees are wood, yes ये भी ठीक है। तो जब दोनों ठीक है तो फिर both one and two follows make sense. समझ में आ रही है बात? तो एक बार कमेंट करके बता दो यस, क्योंकि अगला सवाल जो है वो बेस्टेस्ट क्वेश्चन है आज के क्लास का। ये अगर तुम सीख लिए, समझ लिए, तो फिर तो बात सेट है। तो वो कह रहे हैं which of the following cube in the answer figure can be made based on the unfold cube in the question figure. ये अनफोल्डेड है, तो इसको अगर फोल्ड करे, रीअरेंज करे, तो कौन सा क्यूब बनाया जा सकता है? आपका समय शुरू होता है अब। तो जब भी ऐसे सवाल देखते हैं ना, तो मन नहीं मन बच्चे कहते हैं सर ऑपोजिट लॉजिक, ऑपोजिट, कि फाई के ऑपोजिट स्टार होना चाहिए, एस्ट्रिक के ऑपोजिट हैश होना चाहिए, सर्कल के ऑपोजिट डोनट होना चाहिए। मैंने कहा हाँ चेक करो, हैश के ऑपोजिट एस्ट्रिक नीचे होना चाहिए था, ओके, तो इधर को नहीं दिखाई दे रहा तो बढ़िया है। फाई के ऑपोजिट स्टार होना चाहिए जो पीछे होगा, और सर्कल के ऑपोजिट डोनट। तो क्या ए को ठीक माने सर? बी को भी देख लो, कहीं, कहीं इसमें ऐसा ना हो जाए। अच्छा, डोनट के ऑपोजिट सर्कल जो नीचे है, स्टार के ऑपोजिट फाई जो पीछे है, और एस्ट्रिक के ऑपोजिट हैश, इधर भी तो हो रहा है, सब जगह हो रहा है क्या ऑपोजिट? हाँ सर जी सब जगह हो रहा है, तो ऑपोजिट वाला लॉजिक नहीं चलेगा इसमें। क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज कौन प्लेयर है वो देखना पड़ेगा कि सर्कल को इधर होना चाहिए था या सर्कल को इधर होना चाहिए था, हुँ? वो वाला है यहाँ पर। इतना आपको पिन पॉइंट विजुअलाइजेशन चाहिए। तो अगर ऐसे सवाल जब आ जाए ना, तो सबसे पहले टास्क है कि इसको, इसको देखते हुए पहले क्यूब बना लो। जब क्यूब बना लोगे तो आइडिया और बेटर होना स्टार्ट हो जाएगा। क्यूब हम बनाना चाहते हैं तो सबसे पहले ये फ्रंट, ये बैक, और ये रहा क्यूब। क्यूब बनाने के बाद अब ध्यान से देखना, इसको ऐसे फोल्ड करो, ऐसे फोल्ड करो और डोनट ऊपर आ जाएगा, तो आपका क्यूब रेडी। तो उस हिसाब से अगर मैं देखूं तो इस चीज़ को ऐसे लेने पर हैश जो है इस वाले राइट साइड में आ जाएगा, मेरे हिसाब से राइट वाले साइड में आ जाएगा, ठीक है। आपकी स्क्रीन के हिसाब से चीज़ें थोड़ी उल्टी दिखाई दे रही होगी, तो ध्यान से देखना। हैश है इधर, एस्ट्रिक जो है फिर वो रहा इधर, ठीक, ये दोनों एक दूसरे के ऑपोजिट। फाइव, अब देखो सामने मेरे फाइव है, वहाँ से जब इस बक्से को ऐसे पुट्टे को उठाऊंगा है ना, तो ये फाइव जो है वो सामने है, ठीक है, सामने है। ये वाले स्क्रीन पर पाँच है, और ये जो स्टार है, स्टार ये फ्रंट पर है, फ्रंट पर यानी ये वाले स्क्रीन पर, हम्म, ये फ्रंट पर है स्टार, ठीक, ये फ्रंट पर है स्टार। और सर्कल जो है वो बेस पर है, ये बेस पर है सर्कल, आप ध्यान से देखना, ज़मीन पर है सर्कल, और ऊपर जो है सीलिंग पर वो है डोनट, ये सीलिंग है तो इस पर है डोनट। तो मुझे लगता है पूरी की पूरी बात क्लियर हो गई है। अब कौन कहाँ पर है, डोनट सीलिंग पर। ये पाँच को मैं थोड़ा सा इधर लिख देता हूँ ताकि आपको ऐसा ना लगे कि डोनट और पाँच एक ही रीजन पर है, ये तो कन्फ्यूजन में आप आ जाओगे। वो पाँच जो है वो पीछे है, हम्म, इधर भी लिख दे तो कोई दिक्कत नहीं है, पाँच जो है वो पीछे है। चलिए तो सारा क्लियर। अब इसको देखते हुए ही जब मैं देख रहा था कि ये वाला शेप वैसा का वैसे ही दिखाई दे रहा है, स्टार सामने, डोनट ऊपर, एस्ट्रिक इधर, स्टार सामने, डोनट ऊपर, एस्ट्रिक तो इस साइड है लेफ्ट में, राइट में तो हैश है, और वो कह रहे हैं राइट में एस्ट्रिक होगा, तो ऐसा नहीं हो सकता, राइट में एस्ट्रिक नहीं, राइट में हैश होना चाहिए। हम देख पा रहे हैं राइट में हैश है। समझ में आ रहा है आप कैसे देखना है? चलो अगर समझ में आ रहा है तो और कौन-कौन गलत है जरा खोजो, ए सी डी में से कौन गलत है। सर अब अगर ये निकालना है ना तो मेहनत करनी पड़ेगी। हाँ मेहनत तो करनी पड़ेगी। चलो इसको देख लेते हैं। इसमें देख रहे तो स-, ऊपर हमारा होना चाहिए सर्कल और इधर होना चाहिए एस्ट-, अ, एस्ट्रिक, ऊपर सर्कल और एस्ट्रिक। ये देखो ऊपर सर्कल चाहिए ना, तो इसको ऐसे घुमाना पड़ेगा, इस वाले इसमें ऐसे डाइस ऐसा है, ऐसे घुमाओ इसको, ऐसे घुमाओगे तो फिर ये ऊपर जाएगा, ठीक है। अच्छा मैं रोटेट करके बता दूं क्या, थोड़ा सा आपको विजुअल्स मिल जाएगा, बट उतना क्लियर नहीं होगा, आपको इमेजिन तो करना ही पड़ेगा, विदाउट इमेजिनेशन ये कारनामे नहीं चलेंगे, ठीक है। इस साइड में घुमाना पड़ेगा, इस साइड में ऐसे, तो आप देख सकते हो अगर ऐसे करोगे तब सर्कल ऊपर आएगा, ठीक है, सर्कल ऊपर आएगा और इनको चाहिए एस्ट्रिक सामने। तो इस वाले एंगल से अब देखो, इस वाले एंगल से देखोगे तो सर्कल और एस्ट्रिक, राइट, सर्कल और एस्ट्रिक आपको दिखाई देगा। अब वो आपसे जानना चाहते हैं कि राइट में उसके कौन है। I hope आप देख पा रहे हो इस चीज़ को, हम्म, अगर देख पा रहे हो तो आप पहचान लोगे दैट, अच्छा इधर से आप नहीं देख पा रहे हो, यहाँ से विजुअलाइज करने की कोशिश करना कि अगर आप ऐसे करोगे तो आपको पता चलेगा कि जो राइट में है, राइट में वो पाँच रहेगा। इसको घुमाना ऐसे, मतलब ये जैसे घूमेगा, ये ऐसे घूमेगा, घूमने पर ये वाली साइड तो उधर की उधर रहेगी, स्टार यहाँ पर ही रहेगा, है ना, स्टार तो इस साइड पर ही रहेगा और फाई जो है वो इस साइड पर ही रहेगा। डाई को तो आप ऐसे घुमा रहे हो, डाई को घुमाने पर ये जो साइड है ये वाली स्टार की और फाई की, ये चेंज नहीं होगी, और डाई ऐसे घूमेगा तो ये वाला जो है, ये वाले players circle, asterisk, donut, hash, ये अपने आप में चेंज होंगे। तो जब ये अपने आप में ऐसे चेंज होंगे तो आप नोट करोगे कि उसके राइट में तो हमेशा पाँच था, उसके राइट में कभी भी स्टार नहीं था। और ये कह रहे हैं कि राइट में स्टार होना चाहिए, वो गलत बात है। हम्म? तो राइट में स्टार नहीं होगा, राइट में पाँच होगा। अच्छा, अब ए और सी में कौन सही है, चलो इसको देख लेते हैं ये सही है या गलत है। तो सबसे पहले तो वो कह रहे हो ऊपर होना चाहिए एस्ट्रिक, सामने होना चाहिए डोनट। ऊपर होना चाहिए एस्ट्रिक और सामने होना चाहिए डोनट। अच्छा जी, ये कैसे करेंगे? तो एक काम करो, इसको एक बार ही नीचे कर दो, ये जो डाई ऐसा है ना, इसको एक बार ही ऐसे कर दो, तो आप पाओगे कि डोनट इधर को आ गया, एस्ट्रिक ऊपर को चला गया। यही होना चाहिए था, एस्ट्रिक ऊपर को डोनट इधर। हाँ, इस एंगल से देखोगे अगेन राइट में जो है, राइट में पाँच होना चाहिए। अरे तो सर इसके राइट में पाँच है, अगर इसके राइट में पाँच है ये सही है, तो ये गलत क्यों हुआ? अगेन इसको समझना है। तो अब हैश ऊपर चाहिए, पाँच सामने चाहिए, हैश ऊपर और पाँच सामने। तो सर ये जो डाई ऐसा है इसको ऐसे घुमा दो, तो ये हैश ऊपर आ जाएगा और पाँच जो है वो सामने से। अब उस वाले एंगल से देखना, स्क्रीन के अंदर के एंगल से देखो, इस साइड से अगर आप देखोगे, अगर इस साइड से देखोगे तो आपको पता चलेगा कि सर पाँच सामने है और डाई को जब घुमा दोगे तो ये हैश जो है वो ऊपर आ जाएगा। जब ऐसे आएगा तो उसके रिस्पेक्ट में राइट कौन है वो चेक करो, उसके रिस्पेक्ट में राइट जो है वो ठीक है, उसके रिस्पेक्ट में राइट जो है सर यही तो जाएगा उसके रिस्पेक्ट में राइट, डोनट ही तो जाएगा उस राइट साइड में। अगर डोनट जाएगा राइट साइड में, ये तो सर्कल कह रहे इधर, तो सर्कल नहीं चाहिए, डोनट होना चाहिए, इसके लिए ए भी गलत है। तो ऐसे चेक करना था, ये तो कतई जहर सवाल था। सो ए बी डी गलत हो गया और सी सही हो गया, तो मुझे लगता है ये बात समझ में आ गई। तो चलिए आगे लेकर चलता हूँ अगला सवाल आपके स्क्रीन के सामने। और जब ऐसा नहीं भी आ रहा हो ना समझ में, अगर आपको थोड़ा भी दिक्कत आ रहा हो तो आप क्या कर लेना फॉर योर होमवर्क, एक क्यूब आपके पास अगर होगा तो उसमें है ना ये सारी मार्किंग करना, जैसे हमने ये क्यूब बनाया ना वो मार्किंग करना। फिर आप ध्यान से देखना, कोई भी शेप ले लो, जैसे हम ले लेते हैं ये वाला शेप, एस्ट्रिक और सर्कल ऊपर, एस्ट्रिक जो है वो आपको सामने दिखाई पड़ना चाहिए, ये लो सर्कल ऊपर एस्ट्रिक सामने। तो अब आपको राइट में क्या दिखाई दे रहा है वो चेक करो। तो मैं जब मेरे ओर से देख रहा हूँ राइट में, तो मेरे को सर्कल ऊपर एस्ट्रिक सामने, तो राइट में मुझको पाँच दिखाई दे रहा है। अगर आप मेरे एंगल से देखो, मैंने मार्क किया तो ये पाँच दिखाई दे रहा है और इन्होंने स्टार किया है। तो ऐसे अगर आप और रिलेट करोगे तो आप समझ पाओगे। पहले फिजिकली उसको रिलेट करने की कोशिश करो, फिर मेंटली इस क्यूब को घुमा करके चेक करने की कोशिश करो, तो आप इसमें माहिर हो जाओगे, आपको कभी कंफ्यूजन नहीं होगा। नहीं तो बहुत कंफ्यूजन होगा और मैंने स्टूडेंट्स को देखा है अक्सर मिस्टेक करते हुए। चलिए आगे लेकर चलता हूँ, अगला सवाल आपकी स्क्रीन के सामने आ रहा है कुछ इस प्रकार। इसके बाद तो सारे के सवाल ईजी है, तीस-तीस सेकेंड में बन जाएंगे, तो ध्यान से देखना। सबसे पहले ये Question number 20, in the following figure, square represents therapist, triangle represents bike, circle represents engineer and rectangle represents men. Which set of letter represents men who are not engineers? क्या लगता है आपको? तो सबसे पहले तो ये जो ट्रायंगल है, सर्कल है, रेक्टेंगल है, स्क्वायर है, इसको नाम देना स्टार्ट करो। ये ट्रायंगल बाइकर्स के लिए हो गया, ये थेरेपिस्ट के लिए हो गया, ये मेन के लिए, ये इंजीनियर्स के लिए। फिर चेक करो that which of the letter represents men who are not engineer, मिल जाएगा। So what is the answer? Easy है, Delhi is the right answer. और दिल्ली इसलिए ठीक है, ध्यान से देखना। सबसे पहले टाइमर बाबा तुम शांत हो जाओ। सबसे पहले हम इसको कॉपी करेंगे, अगले स्लाइड में पेस्ट करने के बाद हम ये कहेंगे दैट ये है बाइकर, ठीक, ये है थेरेपिस्ट, ये है मेन और ये है इंजीनियर्स। अब कह रहे हैं that which set of letters represents men who are not engineers, men who are not engineers. तो सर गोला तो इंजीनियर है, गोले के बाहर जो है वो एच है, बट वो मेन में नहीं आया। आई जो है वो गोले के बाहर है, वो मेन है बट गोले के बाहर है। बी जो है वो मेन है, गोले के बाहर है। डी जो है वो मेन है, गोले के बाहर है। सो D B I, D B I जो है दिल्ली बिल्कुल ठीक है। आगे लेकर चलता हूँ, अगला सवाल आपकी स्क्रीन के सामने आ रहा है कुछ इस प्रकार, check it out. Which answer figure will complete the pattern in the question figure? ये तो मिरर वाला सवाल हो गया, इसको पूरा करना है। इसको पूरा करने के लिए ये फर्स्ट क्वाड्रेंट में कौन होना चाहिए, ए बी सी या डी? ये तो सौतूत वाला फिगर है सर जी, कंगी, हिंदी में कहे तो कंगी वाला फिगर है। कंगी आपको पूरी करनी है यहाँ पर, क्या करोगे सर? ये सीधी रेखा, सीधी रेखा, तो इधर सीधी रेखा आनी चाहिए। हाँ सबसे वो पहले वो बना लो। हम्म। फिर, फिर सर जी ये देखो ऐसे माउंटेन माउंटेन, हम्म, मिरर करने के बाद माउंटेन माउंटेन ऐसे हो जाएंगे। हाँ तो मिल गया आंसर।
क्या है उत्तर? Sir the right answer is coming out as Bombay. Bombay इसलिए ठीक है, ध्यान से देखना, सबसे पहले तो हमने वो सीधी रेखा बना दी, ये जो आपकी सीधी रेखा थी, एक तो ये है जो मिरर का खुद का रेखा है और एक ये भी है सीधी रेखा, तो ये इधर आनी चाहिए, तो इधर हमने बना दिया, ठीक है। ये बनाने के बाद फिर क्या है, फिर है, अब ध्यान से देखना, फिर ये जो ऐसे माउंटेन बन रहे हैं, वैसे अगर माउंटेन यहाँ पर बनाने हो तो ऐसा नहीं लगता है इसको जोड़ना पड़ेगा और फिर इसको जोड़ना पड़ेगा। ये देखो माउंटेन, हाँ, और अगर हाँ तो देखो अब फर्स्ट क्वाड्रेंट में ऐसा शेप आपको बॉम्बे में ही दिखाई दे रहा है, तो बॉम्बे बिल्कुल ठीक है। आगे लेकर चलता हूँ अगला सवाल आपके स्क्रीन के सामने, उसको तो टाइमर देने की जरूरत भी नहीं है, देखोगे पता चल जाएगा कौन है उत्तर। From the given answer figure select the one in which the question figure is hidden या एम्बेडेड। ये ऐसा जो है किसी में तो एम्बेडेड होना चाहिए, किच में है एम्बेडेड? सर अगर ध्यान से देखें तो ऊपर ऐसे ताजमहल, फिर सीधी रेखा, फिर ऐसे हॉरिजॉन्टल और नीचे, ये दिखाई दे रहा है सर, दिखाई दे रहा है ताजमहल, सीधा हॉरिजॉन्टल नीचे, ए इज करेक्ट। चलिए आगे लेकर चलता हूँ अगला सवाल आपकी स्क्रीन के सामने आ रहा है इस प्रकार। स्पेशल एप्टीट्यूड, ये भी इजी है। A piece of paper is folded and punched as shown below in the given figure. From the given answer figure indicate how it will appear when opened. तो अगर देखो इतना सा फोल्ड किया और यहाँ पर एक पंच किया, हाफ सर्कल सेमी सर्कल की तरह, जब ओपन कर लोगे तो कैसे दिखाई देगा? <laughs> अलग अलग आंसर दिए, अजीब व गरीब आंसर दिए हैं। हम्म, ये तो सिंपल है ना, इसका मिरर, ये देखो ये मिरर की तरह वहाँ पर एक्ट करेगा तो ऐसे होगा। हम्म, तो आप देख सकते हो बर्गर की तरह होगा, ऐसे बर्गर शेप की तरह। बर्गर शेप की तरह कहाँ कहाँ पर है सर? इधर भी है, इधर भी है, इधर बर्गर नहीं है, इधर बर्गर नहीं है। अब बर्गर जो है वो एंगल में है, है ना, ऐसे सीधा साधा नहीं है, टेढ़ा बर्गर है। टेढ़ा बर्गर तो ए में है, सी सीधा सीधा बर्गर कह रहा है, ऐसा नहीं है, ठीक है। चलिए आगे लेकर चलता हूँ अगला सवाल आपके स्क्रीन के सामने आ रहा है कुछ इस प्रकार। क्वेश्चन नंबर 24, मिरर, इसका करने में अक्सर मैंने देखा है बच्चों ने गड़बड़ किया है, क्योंकि ये एम एन लाइन है, इसके अबाउट मिरर करना है। जब इसके अबाउट मिरर करोगे तो सतर्क रहो, क्योंकि गड़बड़ होने की चांस है। देखो एक तो आप गड़बड़ ये नहीं करोगे कि सर्कल जो है वो नीचे में ही रहेगा, इधर ही आसपास सर्कल रहेगा, कहीं दूर नहीं जाएगा। ये कलकत्ता दिल्ली तो बड़े दूर भेज दिए सर्कल को, हम्म, ये तो गलत है। सर्कल जो है आसपास ही रहेगा, टॉप राइट में आसपास ही है, ए और बी में टॉप राइट में। अब, अब उसके बाद क्या, हम्म सोचने वाली बात है। ये सीधी सीधी रेखा क्या ये सीधी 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 ऐसे ही रहेगी या टेढ़ी हो जाएगी? सीधी रहेगी या टेढ़ी हो जाएगी? ये आपको खोजना है। और कितनी ऑब्वियस सी बात है, मिरर में सीधा सीधा थोड़ी ना कोई रहता है, टेढ़ा ही हो जाता है मिरर में। हम्म, ध्यान से देखना, अगर आप मिरर में देख रहे हो इसको, यानी ये हमारा मिरर, ऊपर लाइन है ऐसा, मिरर करने पर जुइंग टेढ़ा हो गया ना, ऐसे तो ये अंदर जा रहा था पाताल लोक के अंदर, मिरर करने पर स्वर्ग लोक पर इशारा कर रहा है, स्वर्ग लोक पर इशारा कर रहा है। देखो तो ये पॉइंट कर रहा था नीचे पाताल लोक में, बट मिरर करने के बाद ऐसे स्वर्ग लोक, ठीक है, ऐसे स्वर्ग लोक ऊपर जाने वाले ए ही है, इसमें तो सब पाताल लोक हैं, ये भी पाताल वाले हैं, ये स्वर्ग वाले हैं, बट इसका जो सर्कल है, सर्कल तो इधर टॉप राइट में होना चाहिए ना, टॉप राइट में था नहीं, तो टॉप राइट में ए में ही था, तो ए करेक्ट है। चलिए आगे लेकर चलता हूँ अगला सवाल, आखिरी सवाल ऑफ द डे। अगला सवाल आपकी स्क्रीन के सामने। ये इतनी सारी महाभारत दिखी है, बस यही कहना चाहते हैं कि आपके पास जो मैट्रिक्स है, मैट्रिक्स के अंदर अगर हमें रिप्रेजेंट करना हो, अगर रिप्रेजेंट करना हो के, तो सबसे पहले हम रो का नंबर लिखते हैं, उसके बाद कॉलम का लिखते हैं। जैसे अगर के यहाँ पर है तो फोर पहले, क्योंकि वो रो है, फिर कॉलम फोर, ठीक है, सो फोर फोर। क्या हम के को फोर फोर कह सकते हैं? उन्होंने कहा हाँ, के को दस भी कह सकते हैं। कैसे? क्योंकि के एक और जगह प्रेजेंट है। कहाँ है? ढूंढो ढूंढो ढूंढो, के किधर है? ढूंढो ढूंढो ढूंढो, है किधर? इधर किधर? अरे सर के किधर भी नहीं है इसके अलावा। हाँ अरे हाँ कि ना, तो इनको वन जीरो कैसे आया? <laughs> गलती से आ गया इनको, हमको तो के नहीं दिखाई दे रहा है, हम दोबारा चेक कर लेते हैं। इनके हिसाब से ये कह रहे हैं वन जीरो वन जीरो, तो ये रहा, के तो नहीं है। तो इधर इन्होंने <laughs> प्रिंटिंग मिस्टेक किया है, ये होना चाहिए। पाँच कैसे आ गया? जब अल्फ़ाबेट की कहानी चल रही थी तो पक्का प्रिंटिंग मिस्टेक है, तो ये के होना चाहिए, तो ये वन जीरो संभव है। चलो अब ये कह रहे हैं अगर आप कहानी सीख चुके हो, similarly you have to identify the set for the word snow. Snow कैसे रिप्रेजेंट किया जाएगा? बस एस की कहानी ढूंढ लोगे ना तब भी बात बन जाएगी, क्योंकि सारे के सारे इसमें दो ऑप्शन ठीक है वैसे, सेम टू सेम, शायद एक से दो से काम बन जाएगा, दो से तो पक्का काम बन जाएगा। खोजो अब सर, सबसे पहले तो एस और स्नो ना, S N O W, S, तो एस को खोज रहे हैं, इधर है, इधर है एस और इधर है, इस साइड में तो बिल्कुल नहीं है, इस साइड में तो तीन जगह है। हम्म, तो एस जो है वो 67 से भी रिप्रेजेंट होता है, 89 से भी होता है, 99 से भी होता है, तो 67 से होता है, ए बिल्कुल ठीक है। हम्म, 67 से एस रिप्रेजेंट होता है और बाकी तो कोई रिप्रेजेंट करेगा नहीं। हो गया डन एंड डस्टेड।